आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम motilal nehru की बात करेंगे। दोस्तों motilal nehru की बात करें तो इनके बारे में बहुत कुछ बोला जाता है, है ना। बड़ा प्रोपेगेंडा चलाया जाता है, मुस्लिम थे, पांच बीवियां थी, बट ये सब सच नहीं है। प्रोपेगेंडा प्रोपेगेंडा होते हैं, इतिहास से छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। तो motilal nehru जो कि jawaharlal nehru के पिताजी हैं, हम इनके बारे में जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिरन्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। दोस्तों गौरव सर ने एक बहुत ही बेहतरीन किताब लिखी है, failure to triumph journey of a student. आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। StudyIQ का ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए। अभी तो एंड्रॉइड पे है, कुछ टाइम बाद ये गूगल मतलब आईओएस पे भी ये अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों मेरे बहुत सारे माइक्रो कोर्सेज हैं, मैंने बैटल सीरीज बनाई है। आप लोग पूछते रहते हैं ना बैटल सीरीज कब आएगी, तो world battle series, Indian battle series, Indian empires, history of Kashmir, बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पे कवर किए हैं। जितने मैंने लेक्चर्स लिए हैं दोस्तों वो सब कंसोलिडेटेड मिलेंगे आपको यहाँ पे। ऑपरेशन, जेनोसाइड, बायोग्राफीज, साथ ही साथ हमने स्मार्ट कोर्सेज बनाए हैं UPSC IAS के लिए। प्रशांत सर, महिपाल सर का इसमें कंट्रीब्यूशन है, गौरव सर का इसमें कंट्रीब्यूशन है, कुछ आईएएस ने कंट्रीब्यूट किया है और ये ईएमआई पे भी अवेलेबल है। तो अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, Pre + Mains के लिए कोर्स है, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम motilal nehru की बात करें तो इनका जन्म 6 मई 1861 में हुआ था। देखिए motilal nehru के जो पूर्वज है वो यहीं पे भारत में ही है, कहीं भारत से बाहर नहीं आए हैं जैसा प्रोपेगेंडा चलाया जाता है। इनके जो पिताजी गंगाधर नेहरू, गंगाधर नेहरू जो है ना वो आखिरी कोतवाल थे, चीफ ऑफ पुलिस थे वो दिल्ली के। बहादुर शाह जफर आपको पता ही है, बहादुर शाह जफर लास्ट मुगल एम्परर थे। 1857 में क्रांति हुई, बहादुर शाह जफर को लीडर बनाया गया, हम हार गए। 1857 की क्रांति में हमको सफलता नहीं मिली, बहादुर शाह जफर को फिर इधर बर, बर, भेज दिया, बाहर बर्मा भेज दिया, ठीक है, वहीं जाओ वहीं रहो, ठीक है। तो बहादुर शाह जफर की बात करें तो उनके रेन में कोतवाल थे, ये आखिरी चीफ थे ये, ठीक है। तो अगर नेहरू परिवार की बात करें तो jawaharlal nehru के पिताजी और दादाजी दोनों बहुत ज्यादा फेमस थे, ठीक है। कश्मीरी पंडित थे, ये आपको पता ही है, इसीलिए jawaharlal nehru के बहुत ज्यादा करीब था कश्मीर, ठीक। अब गंगाधर नेहरू, जब फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ तो गंगाधर नेहरू ने दिल्ली को छोड़ दिया और आगरा में आके सेटल हो गए। और यहां पे ही 1861 को, 6 मई 1861 को आगरा में motilal nehru का जन्म होता है, है ना। motilal nehru के दो और भाई थे, ठीक है, दो बड़े भाई थे, ठीक है। एक थे, अगर motilal nehru की बात करें, मतलब इनके बड़े भाइयों की बात करें तो पहले थे बंसीधर नेहरू, जिनका जन्म 1842 में हुआ था, और दूसरे थे नंदलाल नेहरू। नंदलाल नेहरू का नाम मैं यहां पे लूंगा, 1845 में जन्म हुआ था। अब जो बचपन है Motilal Nehru का वो राजस्थान में, राजस्थान में एक जगह है खेतरी, वहां पे इनका बचपन जो है वो बीता। अब खेतरी में राजा थे राजा फतेह सिंह। राजा फतेह सिंह से बहुत ज्यादा करीब आ गए, राजा फतेह सिंह के बहुत ज्यादा करीब आ गए नंदलाल। तो नंदलाल नेहरू को राजा फतेह सिंह ने दीवान बना दिया। दीवान पता है कौन होता है? आज का जो आप चीफ मिनिस्टर देखते हैं ना, वो उस समय का दीवान होता था। तो ये पोस्ट थी, दीवान बहुत बड़ी पोस्ट थी। तो फतेह सिंह के पास कोई बेटा तो था नहीं, तो उन्होंने नंदलाल को दीवान बना दिया। और उसके बाद जब नंदलाल को दीवान बनाया, तब यहां पे फैमिली में भी, फिर परिवार में भी समृद्धि आएगी, ठीक है। खेतरी के राजा थे राजा फतेह सिंह, तो फैमिली में भी समृद्धि आई, तो motilal nehru को यहां पे चांस मिला, ठीक है। अब हम ये देखते हैं, अच्छा हाँ एक चीज और बता दूं कि पहले ये जब राजस्थान में आए थे नेहरू परिवार, ठीक है, यहां पे आए, तो इधर नंदलाल को पहले क्लर्क बनाया, पहले राजा के कोर्ट में इनको क्लर्क बनाया, लेकिन जैसा कि मैंने बताया बड़ी काबिलियत थी नंदलाल में, इनको दीवान बना दिया, चीफ मिनिस्टर बना दिया, बताइए इतना जबरदस्त, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि motilal nehru की पढ़ाई कहां पे हुई, मुइर सेंट्रल कॉलेज, ठीक है। पहले तो इन्होंने कानपुर में अपनी जो इनिशियल पढ़ाई थी वो की, और उसके बाद मुइर सेंट्रल कॉलेज जो कि उस समय का बहुत ही फेमस कॉलेज था इलाहाबाद में, वहां पे इनकी पढ़ाई हुई और इन्होंने लॉ की डिग्री ली, ठीक है। motilal nehru की शादी तो वैसे बहुत ही कम उम्र में हुई थी, लेकिन इनकी पहली बीवी और इनके बेटे का देहांत हो गया। इन्होंने फिर दूसरी शादी की स्वरूपा रानी, स्वरूप रानी कौल से। स्वरूप रानी कौल से जब इन्होंने शादी की तब 1889 में jawaharlal nehru का जन्म हुआ, यानी कि दूसरी शादी से सेकेंड टाइम जब इन्होंने मैरिज, मैरिज की तो इनकी दूसरी बीवी थी स्वरूपा रानी, उनसे उनके बेटे थे jawaharlal nehru, ठीक है। और जो कपल था उनके दो, मतलब एक बेटी थी, मतलब यहां पे मतलब विजय लक्ष्मी पंडित और कृष्णा नेहरू, ये दो और डॉटर्स थी, मतलब दो बेटियां थी। तो motilal nehru के एक बेटे jawaharlal nehru और दो बेटियां विजय लक्ष्मी पंडित और कृष्णा नेहरू। विजय लक्ष्मी पंडित भी बहुत ज्यादा फेमस हुई, इनकी बायोग्राफी भी मैंने कवर की है। क्या किया था विजय लक्ष्मी पंडित, क्यों फेमस है, चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए। 1883 में motilal nehru ने कानपुर में लॉ को प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया, ठीक है। उसके बाद इन्होंने इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपनी प्रैक्टिस शुरू की, ठीक है, एज एन एडवोकेट। बहुत ही जबरदस्त एडवोकेट थे, कमाल का बोलते थे। ये जो ओरेटरी स्किल्स हैं ये नेहरू परिवार की, ये गॉड गिफ्टेड है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। नेहरू परिवार के सारे सदस्य कमाल का बोलते थे, ठीक है। अब हम देखते हैं कि motilal nehru का जो लीगल करियर था वो बहुत बढ़िया। अब इधर भारत में क्या हो रहा था, पैरेलली अब मैं भारत के बारे में आपको समझाता हूं। भारत में प्रॉब्लम बहुत ज्यादा थी, ब्रिटिशर्स का दबदबा बढ़ता जा रहा था। तो 1885 में कांग्रेस का गठन हुआ, Indian National Congress बनी, ठीक है। लेकिन ये जो कांग्रेस थी इसमें जो लीडर्स थे वो मॉडरेट्स थे। मतलब मॉडरेट्स कहने का मतलब ये है यहां पे कि ये पूर्ण स्वराज नहीं चाहते थे। इनका तो ये मानना था कि जो ब्रिटिशर्स है वो हमको, हमारा उत्थान ब्रिटिशर ही करेंगे और उन्हीं के ही थ्रू हम एक बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही प्रॉस्पेरस नेशन बनेंगे, ठीक है।
उस समय जो Indian National Congress थी वो ज्यादा रिप्रेजेंटेशन चाहती थी, है ना, वो जो असेंबली थी उसमें सीट्स चाहती थी, है ना, वो बजट को रिव्यू करना चाहती थी कि ये जो फालतू के जो एक्सपेंसेस हो रहे हैं इसको बंद करो। आजादी नहीं चाहती थी, वो चाहती थी कि हम भारत को बहुत ही महान देश बनाएं with in the British empire, कि ब्रिटिश एम्पायर यहां पे रहे और उसके अंतर्गत हम भारत को बहुत महान देश बनाएंगे, ठीक है। तो ये उस समय के मॉडरेट्स लीडर का मानना था। 1905 में लेकिन क्या हुआ, 1905 में दोस्तों पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ, स्वदेशी मूवमेंट हुआ और उसके बाद कांग्रेस जो है वो स्प्लिट हो गई, ठीक है। कांग्रेस जो है वो दो गुटों में बट गई, आपको पता ही है। 1907 में जो सूरत सेशन हुआ था, अब सूरत सेशन में एक होगी एक्सट्रीमिस्ट, एक होगी मॉडरेट्स, है ना। अच्छा, एक चीज और हुई थी, मैं आपको Motilal Nehru के बारे में बताना भूल गया। Motilal Nehru, आपको बता दूं कि नंदलाल का जो देहांत है वो बहुत ही जल्दी हो गया था, ठीक है, जल्दी इन द सेंस की Motilal Nehru खाली 25 साल के थे तब नंदलाल का देहांत हो गया था। और नंदलाल की भी बीवी थी और उनके सात बच्चे थे और Motilal Nehru की भी पूरा भरा परिवार था। तो Motilal Nehru ने अपने परिवार को भी बहुत अच्छे से संभाला, साथ ही साथ अपने भाई के परिवार को भी बहुत अच्छे से संभाला। तो यहां पे प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा थी Motilal Nehru के लिए। तो आप जो बोलते हैं ना कि बहुत ही बड़ा परिवार और इतना पैसा, इन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत की है यहां पे Motilal Nehru ने, ये मत भूलिएगा, ठीक है। तो ये चीज थी। अब हम ये देखते हैं कि Motilal Nehru का जब लीगल कैरियर बहुत ही बढ़िया चला, तो हम ये देखते हैं कि इन्होंने एक बहुत बड़ा घर खरीदा 1900 में, जिसको आनंद भवन बोला गया, ठीक है। तो इन्होंने कांग्रेस, जब कांग्रेस स्प्लिट हुई, ठीक है, कांग्रेस की आइडियोलॉजी से तो वैसे Motilal Nehru बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड थे ही, लेकिन जब कांग्रेस स्प्लिट हुई इन्होंने मॉडरेट सेक्शन को चुना, क्योंकि Motilal Nehru खुद भी एक मॉडरेट लीडर थे। और जैसा कि मैंने बताया कि उस समय जो बड़े लोग थे, जो बहुत बड़े बड़े लॉयर्स थे, उनका यही मानना था कि ब्रिटिशर को अभी भारत में रहना चाहिए जब तक मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स नहीं आया था। तो जब सूरत सेशन हुआ, जब कांग्रेस स्प्लिट हुई, तो इन्होंने मॉडरेट यानी कि नरम दल को चुना। अब नरम दल के लीडर थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ये सब बड़े बड़े लीडर्स थे, ठीक है। अब दोस्तों 1909 में चीजें बदली, है ना। 1909 में चीजें क्या बदली, 1909 में दोस्तों मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स आए। साथ ही साथ दोस्तों इलाहाबाद में जो प्रोविंशियल कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें इन्होंने प्रेसाइड किया था। Motilal Nehru जो थे वो Indian National Congress के प्रेसिडेंट भी रहे, है ना, ये आपको पता ही है। 1919 से लेकर 1920 तक, 1928 से लेकर 1929 तक ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तो आ, हम देखते हैं कि आ, मतलब इन्होंने मतलब काफी जो सेशंस हैं वो भी लिए, ठीक है। अगर कांग्रेस की बात करें तो 1900 में मिर्लो मॉन्टे रिफॉर्म्स आ गए। अब यहां पे हुआ क्या कि मिर्लो मॉन्टे रिफॉर्म में यहाँ पे कांग्रेस को लग रहा था कि सब कुछ बहुत बढ़िया होगा और हमको काफी कुछ मिलेगा, जो हमने मांग की है वो मिली, वो पूरी की जाएगी, हमको रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। कुछ नहीं मिला, यहाँ पे कुछ नहीं मिला। ऊपर से सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया कि अब मुस्लिम और हिंदू अलग वोट करेंगे, मुस्लिम्स के लिए मुस्लिम्स वोट करेंगे, हिंदू के लिए हिंदू वोट करेंगे, सेपरेट इलेक्टोरेट, ठीक है। यहां से चीजें बदल गई, यहां से कांग्रेस का जो मॉडरेट लीडर्स थे वो भी बदल गए। लेकिन अभी जब तक गांधी जी नहीं आएंगे तब तक कांग्रेस में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। तो motilal nehru जो थे, ठीक है, वो 1909 में जब मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आए तो ऐसी बात नहीं है भारत को सीटें मिली, ठीक है, यहां पे भारत का थोड़ा रिप्रेजेंटेशन हुआ। तो यूपी की लेजिस्लेटिव काउंसिल से वो चुन के आए, मेंबर बने वो यूपी की लेजिस्लेटिव काउंसिल के, ठीक है। कहानी आगे बढ़ती है। अब 1916 में होम रूल मूवमेंट स्टार्ट होता है एनी बेसेंट द्वारा और motilal nehru इससे जुड़ जाते हैं। इनफैक्ट इनको brigadier general of the home rule league भी बोला जाता था। इन्होंने अपने न्यूज़पेपर भी स्टार्ट किया, द इंडिपेंडेंट। अब उस समय 1919 आते आते motilal nehru बहुत वेल्दी थे, वो चंद लॉयर्स में से एक थे, चंद नेताओं में से एक थे जिनके पास पैसा बहुत ज्यादा था। लेकिन इस समय बदल गया सब कुछ, महात्मा गांधी आ गए, महात्मा गांधी आ गए। महात्मा गांधी ने कांग्रेस को बदल दिया। महात्मा गांधी ने सबसे बड़ी चीज क्या की, जैसे motilal nehru जो थे, मैंने आपको बताया कि काफी ये एरिस्टोक्रेट थे, ठीक है, पढ़े लिखे और एकदम वेल ड्रेस्ड प्रॉपर। तो motilal nehru और भी जो बहुत बड़े बड़े लीडर्स थे वो कांग्रेस से जुड़े हुए थे और कांग्रेस की मेंबरशिप महंगी थी। कांग्रेस में वही लोग आ सकते थे जो बहुत इस तरीके के हों, उनका स्टेटस बहुत बढ़िया हो। गांधी जी ने बदल दिया, गांधी जी ने मेंबरशिप की फीस को बहुत कम कर दिया, गांधी जी ने आम लोगों को कांग्रेस के साथ जोड़ लिया। कांग्रेस को गांधी जी ने आम लोगों का सिंबल बना दिया कि हम जनता को रिप्रेजेंट करते हैं। और गांधी जी ने फिर जब अपना नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया, बड़े बड़े लीडर्स ने सरेंडर कर दिया, motilal nehru ने सब सरेंडर कर दिया, पूरी प्रॉपर्टी इन्होंने जितना पैसा था वो मूवमेंट में लगा दी। इनफैक्ट इनका जो घर भी था ना, आनंद भवन, वो भी कांग्रेस के ऑफिस के लिए यूज होता था। कांग्रेस की जो ऑफिशियल जो बहुत सारी मीटिंग्स होती थी वो आनंद भवन में होती थी। तो motilal nehru ने सब कुछ दे दिया और जो इनका वेस्टर्न लाइफ स्टाइल था motilal nehru का, वो उन्होंने रिनाउंस कर दिया और खादी अपना ली। गांधी जी के साथ ता उम्र रहे, जब तक रहे motilal nehru तब तक गांधी जी के साथ वो जुड़े रहे। अब इधर jawaharlal nehru भी आ गए, jawaharlal nehru की बायोग्राफी रिव्यू की है। गांधी जी की सबसे बड़ी बात थी कि वो सबको बदल के रख देते थे। jawaharlal nehru मूंगफली खाने लगे थे गांधी जी के साथ, गांधी जी के साथ नहीं मतलब मूंगफली खाना शुरू कर दिया था। अब ये motilal nehru को बहुत पसंद नहीं आता था, कुछ भी हो motilal nehru का थोड़ा वेस्टर्न लाइफ स्टाइल था, लेकिन jawaharlal nehru बिल्कुल जमीन से जुड़ गए थे, ठीक है। महात्मा गांधी ने बड़े बड़े जो स्टेटस वाले थे, एलीट क्लास थे, उनको जमीन पे ला दिया था। ये बहुत बड़ी खासियत थी महात्मा गांधी की, है ना। और आज के लीडर्स में ये इतनी बड़ी खासियत नहीं है, लैक करते हैं ये, है ना। स्वराज पार्टी, देखिए अब 1919 में, 1920 में आपको पता है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट शुरू हुआ। 1922 में गांधी जी ने, मैंने कई बार इसका डिस्कशन किया है, 1920 में गांधी जी ने पूरे मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया था। चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ, ठीक है।
अब जब गांधी जी ने इस पूरे मूवमेंट को विड्रॉ किया तो motilal nehru ने भी इसको क्रिटिसाइज किया था कि ये सही नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं motilal nehru ने, अब देखिए अब मूवमेंट को स्टार्ट, अ, विड्रॉ कर लिया है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट तो रहा नहीं, अब क्या कर सकते हैं, अब हम पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे। तो motilal nehru और सी आर दास ने, बहुत बार सवाल भी पूछा जाता है, 1923 में स्वराज पार्टी बनाई। अब हम कानूनी तौर से आजादी हासिल करेंगे, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा दोस्तों, अभी तक कांग्रेस क्या बोल रही है, अभी तक कांग्रेस डोमिनियन स्टेटस की मांग कर रही है, ठीक है, कि हमको रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट दो, आप हम पे रूल करते रहो लेकिन रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट दो, हम चुनाव लड़ेंगे, हम सरकार को देखेंगे। तो अभी तक कांग्रेस जो है वो डोमिनियन स्टेटस की मांग कर रही है, ठीक है। तो ये चीज 1927 में स्वराज पार्टी कुछ खास कर नहीं पाई, तो 1927 में उसको डिसबैंडन कर दिया। हालांकि आपको बता दूं कि ये कांग्रेस का ही पॉलिटिकल विंग था, ऐसा नहीं है स्वराज पार्टी बिल्कुल अलग थी। अब पूरा सेपरेट टॉपिक मैं फिलहाल इसमें नहीं जाऊंगा, ठीक है, किसमें कैसे प्रो चेंजर्स और नो चेंजर्स आए और इधर कैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल और इधर कांग्रेस में डिफरेंसेस हो गए, ये पूरी अलग कहानी है, ठीक है, किसी और दिन हम डिस्कस करेंगे, वरना पूरा सेपरेट लेक्चर फिर अलग ही हो जाएगा। तो 1927 में इस पार्टी को पूरा मतलब डिसबैंडन किया और उसके बाद सब कुछ कांग्रेस में मिल गया। अब यहां पे प्रॉब्लम शुरू होती है। कैसे प्रॉब्लम शुरू होती है? 1927 आखिरी था, motilal nehru भी इस पे नजर जमाए हुए थे। आखिरी क्या, 1919 में रोलेट एक्ट आया, मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए, 10 साल बाद कानून आना था, आ गया 1927 में, क्योंकि सरकार बदलने वाली थी साइमन कमीशन के नाम से। अब साइमन कमीशन के नाम से कानून आया, जो रिपोर्ट थी साइमन कमीशन की, कोई उसमें एक जगह भी डोमिनियन स्टेटस रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का नामो निशान नहीं, जो रिपोर्ट पब्लिश की, ठीक है, था वैसे पार्ट्स में था, ऐसी भी बात नहीं है, रिपोर्ट हालांकि बाद में पब्लिश हुई। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो उसमें 7 मेंबर्स थे साइमन कमीशन में, उसमें एक भी भारतीय नहीं था। अब उसी में आपको पता ही है कि इधर लाला लाजपत राय का मूड खराब हो गया। लाला लाजपत राय ने, हम देखते हैं कि बाकायदा उन्होंने साइमन गो बैक के नारे लगाए, लाठीचार्ज किया, लाला लाजपत राय की जान गई। और इधर भगत सिंह का मूड खराब हो गया, तो भगत सिंह ने ये ठान ली कि मार देंगे उठा के, ठीक है, और इधर फिर सॉन्डर्स का काम तमाम कर दिया, है ना। तो हम यहां पे देखते हैं कि 1927 में जब साइमन कमीशन आया तो पूरा भारत उदास था, कांग्रेस बहुत उदास थी, ठीक है। अब यहां पे motilal nehru के जो बेटे थे jawaharlal nehru और सुभाष चंद्र बोस, दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। आपको बता दूं सुभाष चंद्र बोस और jawaharlal nehru बहुत ही अच्छे दोस्त थे, है ना। jawaharlal nehru सुभाष चंद्र बोस का मूड खराब हो गया। jawaharlal nehru सुभाष चंद्र बोस ने, गांधी जी ने बोला भैया क्या हो रहा है, क्या कर रहे हो, आजादी चाहिए, आजादी तो मिल नहीं रही है। अब अगर आप, अगर आप अब कुछ करिए, आप अगर आप कुछ नहीं करते हैं तो इतना याद रखिएगा कि अब हम लोग कुछ करेंगे। तो यहां पे बाकायदा गांधी जी ने बोला कि मुझे डेढ़ साल, एक डेढ़ साल दो, अभी रुक जाओ, अभी हम देख लेते हैं जरा ब्रिटिशर का स्टांस क्या है, एक बार रिपोर्ट को आ जाने दो, एक बार रिपोर्ट आएगी, अगर रिपोर्ट में डोमिनियन स्टेटस की मांग नहीं हुई तो मैं दोबारा एक नया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट करूंगा, जो कि 1930 में हुआ। लेकिन उससे पहले क्या हुआ था, 1927 में साइमन कमीशन आया। साइमन कमीशन से जब बोला गया, फिर पूछा कांग्रेस ने, motilal nehru ने सवाल उठाए कि आप एक बात बताइए कि इसमें कोई भारतीय क्यों नहीं है, कोई इंडियन क्यों नहीं है। तो इधर साइमन कमीशन का मानना था कि तुम बनाओगे कानून, तुम्हारी औकात है कानून बनाने की, पहले अपनी चीजों को सही से देख लो, अपने आप को संभाल लो। इनडायरेक्टली उन्होंने ये बोला था, ठीक है, ऐसा exam में लिख मत आइएगा, आपको पता है मैं अपनी तरफ से चीजें थोड़ा सा ऐड करता हूं, ठीक है। उनका कहने का मतलब ये था कि हिंदुस्तानियों के बस की नहीं है कानून बनाना। कांग्रेस का मूड खराब हुआ, motilal nehru की अध्यक्षता में एक बाकायदा कमेटी बनाई गई, पूरा का पू, पूरी की पूरी एक साल में रिपोर्ट जो है वो तैयार कर दी। तो अब motilal nehru ने हम देखते हैं कि बाकायदा रिपोर्ट बना दी। अब यहां पे पूरे कानून का खाका था, ब्रिटिशर को बोला भैया रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट दो, ठीक है, पूरा क्रक्स यही था। तो यहां पे साबित कर दिया, motilal nehru अध्यक्ष थे और इधर jawaharlal nehru भी बहुत जबरदस्त काम, काम किया। लेकिन अब इधर लेकिन ब्रिटिशर जो है वो झुकने वाले नहीं थे और अब यहां पे गांधी जी ने अल्टीमेटम दे दिया 1928 में दोस्तों, 1928 की ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट घटना है। दिसंबर 1928 में एक बाकायदा रेजोल्यूशन पास हुआ, कलकत्ता में कांग्रेस का सेशन हुआ और एक रेजोल्यूशन पास हुआ कि दो साल के अंदर अंदर अगर आपने हमको डोमिनियन स्टेटस नहीं दिया तो आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे, है ना, ऐसा मूवमेंट करेंगे, फिर आप देख लीजिए। अल्टीमेटम था एक तरीके से, गांधी जी ने ये दो साल का अल्टीमेटम दिया। ब्रिटिशर बोले बोलते रहो बोलते रहो, तुम जो बोलो बोलो, हम नहीं करने वाले। मूड खराब हो गया। 1929 आया, दिसंबर 1929 को 31 दिसंबर फाइनली लाहौर रेजोल्यूशन, ठीक है, लाहौर में सेशन हुआ और यहां पे पूर्ण स्वराज, अब हमको डोमिनियन स्टेटस चाहिए ही नहीं, रखो अपना डोमिनियन स्टेटस अपने पास, पूरी आजादी लेके रहेंगे अब हम। ये बाकायदा रेजोल्यूशन पास किया गया, पूर्ण स्वराज। और उसके बाद फिर 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी लॉन्च कर दिया यहां पे महात्मा गांधी ने, और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ने motilal nehru ने बढ़ चढ़ के भाग लिया, गांधीयन पूरी तरीके से हो गए थे, ठीक है। और हां, जो नेहरू रिपोर्ट थी, motilal nehru की रिपोर्ट को नेहरू रिपोर्ट बोला गया, इस नेहरू रिपोर्ट को ब्रिटिशर ने खारिज कर दिया, नकार दिया कि सब बकवास है, है ना। इस रिपोर्ट में टोटल 22 चैप्टर्स थे, 87 आर्टिकल्स थे और इसमें पूरा खाका था, फंडामेंटल राइट्स के बारे में था और सब कुछ, एक एक चीज इसमें सब कुछ। लेकिन ब्रिटेन ने रिजेक्ट कर दिया कि नहीं, हम मानते ही नहीं, ठीक है। और फिर इधर अल्टीमेटम दिया गांधी जी ने और 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हो गया। दांडी मार्च से शुरुआत हुई, सॉल्ट लॉ ब्रेक कर दिया। उस समय नमक बनाने के लिए भी परमिशन चाहिए थे ब्रिटिश की, ब्रिटिश की, ठीक है। सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया, उसके बाद मूवमेंट स्टार्ट हुआ।
फिर 1930 से लेकर 34 तक ये मूवमेंट चला और उसके बाद फिर अलग फेज शुरू हुआ। अब इस पूरे मूवमेंट के लिए आनंद भवन को अपना हेडक्वार्टर बनाया, अपना घर तक दे दिया था motilal nehru ने, यहीं पे ही मीटिंग करो, यही हेडक्वार्टर होगा, यहीं से ही मीटिंग कंडक्ट होंगी। और jawaharlal nehru भी फुल ऑन एक्टिव थे। लेकिन अब motilal nehru बहुत बूढ़े हो चुके थे, motilal nehru बूढ़े हो चुके थे और फिर उन्होंने जो मूवमेंट है उसमें अपना साथ तो दिया, लेकिन अब वो उनकी हेल्थ नहीं थी कि वो पूरा अब जाए और हर एक चीज करें। कुछ वक्त बाद 6 फरवरी 1931 में उनका देहांत हो गया। 1931 में motilal nehru का देहांत हो गया। तो motilal nehru ने बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट किया भारत के लिए। जो प्रोपेगेंडा चलाए जाते हैं, जो झूठी खबरें चलाई जाती, ये वो ऐसा नहीं है, है ना। गांधी जी से पूरी तरीके से जुड़े और फिर jawaharlal nehru और गांधी जी का रिलेशन और jawaharlal nehru का भी कंट्रीब्यूशन आपको पता ही है। इसीलिए पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। इधर उधर की न्यूज में कृपा करके ध्यान ना दे, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के छात्र ना बने, ठीक है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.